Hello everyone, welcome back to Astounding Engineer. So guys, Jharkhand राज्य के अंतर्गत डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट में रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के अंतर्गत बहुत सारा वैकेंसी जा रहा है, नेमली ब्लॉक प्रोग्रामिंग ऑफिसर जिसको बीपीओ बोलते हैं, assistant engineer AE and JE, इसके अलावे लेखा सहायक, कंप्यूटर ऑपरेटर, ग्राम रोजगार सेवक। तो इन सारे पोस्ट के लिए डिफरेंट डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट में notification जारी किया हुआ है। और इस वीडियो में डिटेल में हम लोग जानेंगे कि कितने पोस्ट हैं, क्या रिक्वायरमेंट है और डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज लिखा हुआ है, यानी कौन सी डिग्री चाहिए, प्लस में अतिरिक्त योग्यता क्या है और भी क्या टर्म्स एंड कंडीशन है, तो सारे कुछ मैं डिटेल में बात करूंगा। jssc je में उतना ही का जॉब हो सकता है जितना सीट अवेलेबल है, जो भी है 1400-1500 सीट है उतना ही का होगा, बाकी लोग कहीं ना कहीं जॉब तो करना चाहिए, ठीक है। तो वीडियो पे बने रहना और चैनल पे नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सो गाइस, जैसा आप देख सकते हैं ये notification मैंने डाउनलोड किया है हजारीबाग का जो ऑफिशियल वेबसाइट है Hazaribagh dot N I C dot in, तो इस पर आप देखेंगे आ, तो ये मनरेगा के लिए है बेसिकली, ये भी जिला ग्रामीण विकास के अंतर्गत आता है। इसमें आप देख सकते हैं कि बीपीओ का पोस्ट है वो एक है, वो ओबीसी के अंतर्गत है, पिछड़ा वर्ग जिसको बोल सकते हैं, यानी बीसी टू के अंतर्गत एक सीट है। और तकनीकी सहायक यानी सहायक अभियंता के समकक्ष, इसमें टोटल 14 पोस्ट है, इसमें से 6 ठो जनरल के लिए है, 2 सी के लिए है और 3 बी सी वन के लिए है एंड बी सी टू के लिए 2 है और यहाँ पे ई डब्ल्यू एस बोल सकते हैं उसके लिए 1 है, ठीक है। वही जेई की बात करें तो जेई में यहाँ पे टोटल पोस्ट 27 है और जनरल में 11 पोस्ट है। अनुसूचित जनजाति यानी एसटी के लिए 2 पोस्ट है, एससी के लिए 6 पोस्ट है, बी सी वन के लिए 3 है, बी सी टू के लिए 2 है और ई डब्ल्यू एस के लिए 3 है। ओके, आ, आगे बात करते हैं लेखा सहायक। तो लेखा सहायक में टोटल पोस्ट 2 है, दोनों जनरल की है। वही बात करें कंप्यूटर सहायक यानी कंप्यूटर ऑपरेटर, इस पर टोटल 6 पोस्ट है, आप देख सकते हैं उसमें से 2 जनरल है, एक एससी है, 2 बी सी वन है एंड एक ई डब्ल्यू एस का है। ग्राम रोजगार सेवक में आप देख सकते हैं यहाँ पे टोटल जो सीट है वो 70 है, इसमें से 49 आपका जनरल के लिए है, एक एसटी के लिए, 7 एससी के लिए है, 4 बी सी वन के लिए है एंड बी सी टू के लिए 2 है और ई डब्ल्यू एस के लिए 7 है। यहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो पोस्ट है ये बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है according to the requirement. So यहाँ पे क्लियरली ये मेंशन कर दिया गया है। वही बात करें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो बीपीओ के लिए आप देख सकते हैं कि किसी भी संकाय में स्नातक चाहिए आपको, यानी ग्रेजुएट डिग्री होना चाहिए, 55% मिनिमम होना चाहिए, ठीक है। और अतिरिक्त योग्यता की बात करें, यानी जैसे एमबीए हो गया, पीजीडीबीए हो गया, पीजीडीबीएम हो गया, पीजीडीआरडी हो गया, बीसीए हो गया, बीएससी कंप्यूटर हो गया, बीएससी कंप्यूटर ऑनर्स हो गया, तो ये सारी डिग्री जितना भी यहाँ पे लिखा हुआ ये एडिशनल डिग्री माना गया है और इसका परसेंटेज काउंट होगा, प्लस में जो एडिशनल क्वालिफिकेशन है इसका भी परसेंटेज काउंट होगा, ठीक है। तो आपके पास जितना ज़्यादा डिग्री है उतना ज़्यादा बेनिफिट है आपको। नेक्स्ट बात करते हैं तकनीकी सहायक यानी असिस्टेंट इंजीनियर। उसके लिए जो मिनिमम क्वालिफिकेशन चाहिए सिविल से बीटेक होना चाहिए या बीई होना चाहिए, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा जो एडिशनल डिग्री माना गया वो एमटेक माना गया, ठीक है, तथा PGDCA, MCA, MSc computer science, ये सबको एक्स्ट्रा डिग्री माना गया। यहाँ पे एक नोट करने वाली बात ये है कि एमटेक स्लैश नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। तो एमटेक यदि आप बीटेक है आपके पास and MTech and PGDCA है तो एमटेक का भी मार्क्स जुटेगा और PGDCA का भी मार्क्स जुटेगा, ठीक है, जब मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा तो। और इसमें आप देख सकते हैं M C A, M S C computer में है यदि या PGDCA है तो उस कैटेगरी में आपका जो ओरिजिनल परसेंटेज है उसमें से पाँच प्रतिशत घटा दिया जाएगा। नेक्स्ट है जेई के लिए, आप देख सकते हैं कनीय अभियंता के समकक्ष तकनीकी सहायक, तो इसमें सरकारी मान्यता प्राप्त संस्थान से सिविल संकाय में डिप्लोमा अनिवार्य होगी। क्लियरली लिखा हुआ कि only diploma holders are eligible, ठीक है। अतिरिक्त योग्यता में बीटेक हो गया, बीई हो गया, B S B C A हो गया, बीएससी कंप्यूटर हो गया, कंप्यूटर ऑनर्स हो गया, सो ये सारे डिग्री अतिरिक्त योग्यता में आपका काउंट किया जाएगा। इसका जो परसेंटेज है वो मेरिट लिस्ट में जोड़ा जाएगा। आगे बात करते हैं लेखा सहायक के लिए। तो लेखा सहायक में आप देख सकते हैं कि बी कॉम यानी जिसको अकाउंटेंट बोलते हैं, इसमें बी कॉम ऑनर्स होना चाहिए, ठीक है, या बी कॉम में न्यूनतम पचपन प्रतिशत अंक प्राप्त होना चाहिए, ठीक है। यदि आपका बी कॉम में पचपन प्रतिशत से कम है और यदि आप एम कॉम किए हुए हैं तो एम कॉम में सपोज सेवेंटी फाइव परसेंट है तो आपका जो मार्क्स कंसिडर किया जाएगा परसेंटेज वो सेवेंटी फाइव माइनस फाइव यानी सेवेंटी परसेंट कंसिडर किया जाएगा, ओके। आगे बात करते हैं तो कंप्यूटर सहायक पद के लिए अनिवार्य योग्यता क्या है, तो B B S C computer honours होना चाहिए, बी एस सी कंप्यूटर समायन में बी सी ए होना चाहिए, समान स्नातक उत्तीर्ण के पश्चात P G D C A उत्तीर्ण, मतलब यदि आप सिंपल ग्रेजुएट हैं उसके बाद यदि आप पी जी डी सी ए का सर्टिफिकेट आपके पास है तो भी आप इस कंप्यूटर ऑपरेटर की पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। वही बात करें ग्राम रोजगार सेवक, तो इसमें जो मिनिमम क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है वो इंटरमीडिएट होना चाहिए या फिर मैट्रिक प्लस किसी भी ट्रेड में आईटीआई होना चाहिए। अतिरिक्त योग्यता में आप देख सकते हैं किसी भी संकाय में आपका स्नातक होना चाहिए या बीसीए हो गया या फिर स्नातक यानी यानी मास्टर्स का डिग्री हो गया या फिर पीजीडीसीए हो गया, पीजीडीबीए हो गया, पीजीडीआरडी हो गया, तो ये सारा जो डिग्री है ये इसको एक्स्ट्रा कंसिडर किया जाएगा। कौन अप्लाई कर सकता है, तो यहाँ पे साफ लिखा हुआ है कि आवेदक भारत का नागरिक हो, ठीक है। यहाँ पे ये नहीं लिखा हुआ है कि झारखंड का होना चाहिए, ठीक है। तो दिस इज़ कंफ्यूजिंग, बट मुझे लग रहा है कि जो झारखंड के हैं वही अप्लाई कर पाएंगे इसको।
अब आरक्षण किसको दिया जाएगा तो यहाँ पे रोस्टर देख सकते हैं, जो अनुसूचित जनजाति हो गया, अनुसूचित जाति हो गया या पिछड़े वर्गों के लिए हो गया, तो जैसा आरक्षण का है वही लागू रहेगा। सैलरी की बात करें तो जो बीपीओ है, ब्लॉक प्रोग्रामिंग ऑफिसर, यदि उसका एक्सपीरियंस कम है पाँच साल से तो उसको ट्वेंटी थ्री थाउजेंड एक सौ चालीस इतना मिलेगा और यदि एक्सपीरियंस उसका है पाँच साल से ज़्यादा तो सताईस हज़ार सात सौ मिलेगा। ठीक है, वही बात करें असिस्टेंट इंजीनियर के बाईस हज़ार मिलेगा। Experience less than five years and for having experience more than five years बाईस हज़ार पाँच सौ मिलेगा। ठीक है, उन्नीस हज़ार मिलेगा जेई को और ज़्यादा एक्सपीरियंस है पाँच साल से तो उन्नीस हज़ार पाँच सौ मिलेगा। वही अकाउंटेंट की बात करें तो चौदह हज़ार तीन सौ मिलेगा और जिसका एक्सपीरियंस पाँच साल से ज़्यादा है चौदह हज़ार आठ सौ मिलेगा। और कंप्यूटर सहायक की बात करें कंप्यूटर ऑपरेटर की, तो इसमें भी सेम है अकाउंटेंट की जैसा। और ग्राम रोज रोजगार सेवक की बात करें तो मंथली सैलरी है वो ग्यारह हज़ार है। वही जिसका एक्सपीरियंस पाँच साल से ज़्यादा है, यानी वो पहले से यदि काम कहीं किए हैं और उसका एक्सपीरियंस पाँच साल है तो उसको बारह हज़ार मिलेगा। इससे रिलेटेड कुछ टर्म्स एंड कंडीशन मैं बता दे रहा हूँ कि क्या क्या यहाँ पे लिखा हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो this is purely on contract basis, यहाँ पे संविदा के आधार पे होगा। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप ना सिर्फ और सिर्फ एक जिला से आप अप्लाई कर सकते हैं और उसके लिए यहाँ पे एक एफिडेविट भी मांगा है। उपयुक्त पद पर नियुक्ति के लिए किसी भी अभ्यर्थी विशेष के लिए एक जिला में अभ्यर्थियों का आवेदन स्वीकार किया जा सकेगा। ठीक है, साथ ही आवेदन पत्र के साथ उन्हें आशय से एक शपथ पत्र भी अर्पित करना अनिवार्य है। यानी आपको एक एफिडेविट बनवाना होगा जिस पे ये अंकित होना चाहिए कि मैं ये हूँ और मेरा घर यहाँ है, मैं इस जिला के लिए इस पोस्ट में अप्लाई कर रहा हूँ। इसके अलावे मैं आ, मतलब डिक्लेयर करता हूँ कि शपथ लेता हूँ कि इस पोस्ट के लिए कोई और ज़िला में अप्लाई नहीं किया हूँ। ठीक है, सिर्फ सिर्फ सेम पोस्ट के लिए। यदि आप हजारीबाग में जेई के लिए अप्लाई कर रहे हैं या फिर एंड उसके अलावा रांची में यदि असिस्टेंट इंजीनियर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो वो अप्लाई आप कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन सेम पोस्ट के लिए यदि आप सोचते हैं कि झारखंड में दो डिस्ट्रिक्ट से अप्लाई करें, असिस्टेंट इंजीनियर रांची से भी करें या फिर हजारीबाग से भी असिस्टेंट इंजीनियर के लिए अप्लाई करें, तो वो बोल दिया कि वैसा आप नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो कम्प्लीटली यहाँ पे मेरिट लिस्ट के आधार पे होगा। मेरिट लिस्ट के आधार पे शॉर्ट लिस्टिंग के बाद इसका एग्ज़ाम भी हो सकता है या फिर डायरेक्ट इंटरव्यू भी हो सकता है। और आगे बात करें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की, तो आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, तो इस ये फॉर्म के लास्ट में एक एप्लीकेशन फॉर्म दिया है, उसके साथ आप कंप्लीट स्पीड पोस्ट या डाक के माध्यम से उप विकास आयुक्त सह अतिरिक्त जिला कार्यक्रम समन्वयक के नाम से आपको जिला ग्रामीण विकास अभिकरण हजारीबाग के नाम से आपको वो पोस्ट भेजना पड़ेगा। यहाँ पे एक और चीज़ क्लियरली ये लिखा हुआ है कि कोई भी एप्लीकेंट है वो दो पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, जो एप्लीकेशन फ़ी है उसके बारे में कुछ मेंशन नहीं किया हुआ है कि कितना लगेगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ भी ऐसा मेंशन नहीं है कि इस डिमांड ड्राफ्ट बनाना पड़ेगा या फिर कुछ और बनाना पड़ेगा, नथिंग is mentioned here. आप देख सकते हैं जांच परीक्षा की तिथि एवं स्थान की सूचना बाद में दैनिक समाचार पत्र या जिले के वेबसाइट से माध्यम से जाए दिया जाएगा। तो इसका एग्जाम भी होना है, ठीक है। आप देख सकते हैं this is the format of the form. इसको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप इसको डाउनलोड करके कंप्लीट डिटेल फिल करने के बाद आप भेज सकेंगे। बाकी इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, I will definitely reply.